So hello and welcome back. I am Dr. Rahil Chaudhary, eye doctor, cataract and refractive surgeon. कुछ पाँच दस दिनों से आप लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं मेरी वीडियोस पे कि डॉक्टर साहब ये SmartSurf कौन सा Operation है चश्मा हटाने का। हम कुछ ऐसी वीडियोस देख रहे हैं जहां पे बताया जा रहा है कि ये सबसे लेटेस्ट टेक्निक है 2025 की चश्मा हटाने के लिए, और ये Operation जो है ये बाकी सारे ऑपरेशंस Epi-Contoura, Contoura, smile, silk और जो सबसे अभी लेटेस्ट आया है WPI, ये सब टेक्निक से बेटर है। तो क्या है ये SmartSurf, आज इसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको क्लैरिटी देना चाहता हूं। और अगर ऐसी कोई टेक्नोलॉजी एग्जिस्ट करती कि मैं एक ही मशीन से सबका चश्मा परफेक्टली हटा दूं, तो कोई ज़रूरत नहीं थी इतने करोड़ों की इतनी सारी मशीन्स लगाने की। तो देखिए SmartSurf जो है ये एक 2009 में टेक्नोलॉजी लॉन्च हुई थी। श्विंड नाम की कंपनी ने इस Operation को लॉन्च करा था। और ये जो Operation है ये एक ट्रांस एपिथेलियल PRK category वाला सरफेस लेजर वाला Operation है। लेकिन ये Operation बहुत ज़्यादा अब पॉपुलर नहीं है वर्ल्ड में, क्योंकि इसको रिप्लेस कर दिया है Epi-Contoura ने, जो थोड़ा सा और एडवांसमेंट आई है इस सर्जरी में, और इसको लॉन्च करा गया था Epi-Contoura को 2019 में। तो थोड़ा सा मैं आपको और क्लैरिटी देता हूं SmartSurf के बारे में। तो अब क्या होता है, जैसे मैंने आपको पहले की वीडियोस में समझाया है कि अगर हम लेजर से एक पेशेंट का चश्मा हटाना चाहते हैं तो इस लेजर को आंख में तीन तरीके से डाला जा सकता है। तो पहला तरीका होता है सरफेस अब्लेटिव प्रोसीजर्स, जहां पे लेजर को डायरेक्टली आंख पर डाल दिया जाता है। दूसरा तरीका होता है फ्लैप बेस्ड प्रोसीजर्स, जहां पे एक पतली सी लेयर को पहले बनाया जाता है फ्लैप को, उसको लिफ्ट करा जाता है, फिर लेजर को डाला जाता है। और एक तीसरा तरीका है जिसको हम लोग कहते हैं फ्लैपलेस लेंटिक्यूल वाले सर्जरीज। सो क्या होता है, ये जो SmartSurf Operation है ये इस सरफेस लेजर category में आता है, जहां पे लेजर को हम डायरेक्टली आंख पर डालते हैं। तो इस category में जो पुराने ऑपरेशंस थे उसका नाम था PRK या ASA।
और अब जो एडवांस हो गए हैं ऑपरेशंस इस category में, उसको हम लोग कहते हैं ट्रांस एपिथेलियल पीआरके। तो ये जो SmartSurf है ये ट्रांस एपिथेलियल पीआरके की category में आती है। अब ये वाला जो Operation है ये सुनने में बहुत अच्छा लगता है। क्यों अच्छा लगता है? क्योंकि इस Operation में कोई ब्लेड नहीं होता, कोई कट नहीं होता, कोई फ्लैप नहीं होता, और ये एक तरह से Touchless Operation है कि आंख को टच भी नहीं करना होता, कि पेशेंट लेटा हुआ है, ऊपर से लेजर आएगा 20-30 सेकंड के लिए और चश्मे का नंबर हटा देगा। अब अगर मैं ये वाला Operation ट्रांस पीआरके वाला Operation जो Touchless है, bladeless है, cutless है, फ्लैपलेस है, अगर ये वाला Operation मैं श्विंड की मशीन में करता हूं तो इस Operation को कहते हैं SmartSurf. और अगर ये सेम Operation मैं एल्कॉन की मशीन में करता हूं तो इसको हम लोग कहते हैं Epi-Contoura, या कुछ लोग इस Epi-Contoura को कहते हैं Streamlight. तो SmartSurf जो था ये 2009 में आया और इसमें जो कमियां थी उसको इंप्रूव करके एल्कॉन ने 2019 में Streamlight लॉन्च कर दिया। तो आज की डेट में अगर मेरे को ट्रांस एपिथेलियल पीआरके वाले Operation से चश्मा हटाना है तो दो पॉपुलर ऑप्शंस अवेलेबल हैं, एक SmartSurf अवेलेबल है, एक Epi-Contoura Streamlight अवेलेबल है। अब देखिए, अगर ये Operation इतना बढ़िया है, इतना अच्छा साउंड करता है, ब्लेड नहीं है, कट नहीं है, फ्लैप नहीं है, Touchless है, सिर्फ डायरेक्ट आंख पे लाइट डालना है, तो मैं हर पेशेंट का ये वाला Operation क्यों नहीं करता? ऐसा क्यों है कि सिर्फ 5% लोगों में हम लोग ये सरफेस वाला Operation करते हैं एंड 95% लोगों में हम लोग दूसरा वाला Operation प्रेफर करते हैं? इसका क्या रीजन है? देखिए, ये Operation सुनने में तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन इस Operation के कुछ डाउन साइड्स हैं, कुछ खामियां हैं। क्या प्रॉब्लम है? इस Operation से हम पेशेंट के सिर्फ 5 डायोप्टर तक का नंबर हटा सकते हैं, तो ये लिमिटेशन है। बाकी सर्जरीज में हम लोग 8 नंबर तक ठीक कर सकते हैं, लेकिन इस सर्जरी में हम सिर्फ 5 तक ठीक कर सकते हैं। ऐसा क्यों है? क्योंकि अगर 5 के ऊपर मैं इस Operation से ठीक करूंगा तो एक प्रॉब्लम होती है कॉर्नियल हेज।
कि जो हमारी काली पुतली होती है उस पर सफ़ेदी आ जाती है, तो एक बहुत हाई रिस्क हो जाता है कॉर्नियल हेज के आने का अगर मैं पाँच डायप्टर के ऊपर काम करता हूँ। तो सबसे पहले लिमिटेशन ये है। सेकेंड लिमिटेशन है कि इस प्रोसीजर का जो हीलिंग टाइम है वो अप्रॉक्सीमेटली वन मंथ है, कि पूरा एक महीना लग जाता है पेशेंट की नज़र को पूरी तरह से सेट होके परफेक्ट होने में, जबकि बाकी टेक्निक्स में मैं आपको परफेक्ट विजन अगले दिन ही दे सकता हूं। तीसरी प्रॉब्लम है कि इस ऑपरेशन में पहले दो तीन दिन दर्द होता है, पेन एंड वाटरिंग होती है। तो ऑपरेशन के टाइम कोई दर्द नहीं है, लेकिन ऑपरेशन के बाद दो तीन दिन तक आंख में थोड़ा सा दर्द रहता है। और चौथी प्रॉब्लम है कि इस वाले ऑपरेशन में हमें पेशेंट को दो तीन महीने तक स्टेरॉइड की ड्रॉप्स देनी पड़ती है, तो इसमें लंबे समय तक आपका स्टेरॉइड्स आंख में डालने पड़ते हैं। क्यों डालने पड़ते हैं? क्योंकि इस ऑपरेशन में एक छोटा सा रिस्क होता है कॉर्नियल हेज आने का। तो ये हेज ना बने इसलिए छोटे नंबर्स में भी हम पेशेंट को दो तीन महीने तक स्टेरॉइड डलवाते हैं ताकि जो पुतली की ट्रांसपेरेंसी है वो डिस्टर्ब ना हो। तो ये जो डाउनसाइड्स हैं इनकी वजह से इस ऑपरेशन को बहुत ज़्यादा प्रेफर नहीं करा जाता। किन लोगों में हम लोग करते हैं ये ऑपरेशन? या तो पेशेंट की पुतली की मोटाई कम हो, अगर किसी का thin cornea है तो ये वाला ऑपरेशन एक बारी को करा जा सकता है। या कुछ बच्चे जो गवर्नमेंट मेडिकल्स को क्लियर करने के लिए आते हैं, वो कहते हैं कि सर डॉक्टर साहब हमें आंख में कोई निशान नहीं चाहिए, वहाँ पे मशीन से चेक होगा तो कोई ऐसा ऑपरेशन चाहिए कि मशीन में पकड़ में ना आए, उन लोगों के लिए हम लोग ये वाला ऑपरेशन कर सकते हैं। इसके अलावा इस ऑपरेशन की बहुत ज़्यादा इंडिकेशन नहीं रहती क्योंकि इससे बेटर टेक्नोलॉजीज अवेलेबल हैं। तो अगर मेरे को फ्लैपलेस चाहिए तो मैं बेटर है इस टेक्निक में चले जाऊं जहां पे फ्लैपलेस का एडवांटेज भी दे दिया और विजन रिकवरी भी अगले दिन हो गई, स्टेरॉइड भी ज़्यादा लंबा नहीं डालना पड़ता, कॉर्नियल हेज भी नहीं बनती। अगर मेरे को पेशेंट को बहुत हाई क्वालिटी विजन देनी है तो मैं फ्लैप वाला प्रेफर करूंगा क्योंकि इसमें जो विजन की क्वालिटी है वो इतनी अच्छी नहीं आती जितना मैं फ्लैप वाली में दे सकता हूं। तो आज की डेट में भी हमारे पास कोई अल्टीमेट टूल नहीं है, हमारे पास कोई वन फिट ऑल प्रोसीजर नहीं है कि एक मशीन लगा ली उससे मैं सबका ऑपरेशन कर दूं। अलग अलग टाइप्स की सर्जरीज हैं, हर पेशेंट की आंख अलग है और उसके रिपोर्ट्स को देख के हम लोग डिसाइड करते हैं कि कौन सा वाला ऑपरेशन हमें करना होता है।
तो अब क्वेश्चन है कि अगर मेरे को ट्रांस एपिथेलियल पीआरके करना है और मेरे पास ये दो मशीन के ऑप्शंस हैं, तो मेरी चॉइस एल्कॉन वाली मशीन क्यों है, मैं श्विंड वाली मशीन पर क्यों नहीं करता? देखिए, एक स्टडी हुई थी, उस स्टडी का लिंक भी मैं नीचे दे दूंगा, यहाँ पे मैं आपको फोटो भी दिखा दूंगा। एक स्टडी हुई जहां पे ट्रांस एपिथेलियल पीआरके वाला Operation करा गया कुछ पेशेंट्स का श्विंड वाली मशीन में, SmartSurf वाला Operation हुआ, और कुछ पेशेंट्स का एल्कॉन वाली मशीन में एपिकॉन्ट्यूरा Streamlight वाला Operation हुआ। और इन्होंने जो फाइनल रिजल्ट देखा उसमें ये मिला कि श्विंड वाले जो पेशेंट्स थे उनमें कॉर्नियल हेज बहुत ज़्यादा मिलती है, कंपैरेटिवली एल्कॉन वाले पेशेंट्स में कॉर्नियल हेज कम मिली। और यही मेन इसका प्रॉब्लम है, साइड इफेक्ट है कि कॉर्नियल हेज हम नहीं चाहते। तो अगर मेरे पास एक अपग्रेडेड टेक्नोलॉजी है जहां पे स्टडीज शो कर रही हैं कि इसमें साइड इफेक्ट कम बन रहा है, हेज कम बन रहा है, तो मेरी प्रेफरेंस आजकल ये वाली हो जाती है। लेकिन ऑफ कोर्स ये नई मशीन है, ये थोड़ी सी महंगी मशीन है, ज़रूरी नहीं है कि हर डॉक्टर हर आई हॉस्पिटल ये अपनी मशीन को अपग्रेड करे। तो जिनके पास श्विंड वाली मशीन है वो आपको SmartSurf के बारे में बताते हैं, जिनके पास एल्कॉन की मशीन है वो आपको थोड़ा सा एपिकॉन्ट्यूरा वाले के बताते हैं, बस इतना सा डिफरेंस है। तो SmartSurf कोई नया Operation नहीं है, 2009 से अवेलेबल है। वो बस आज की डेट में थोड़ा सा सोशल मीडिया में उसको प्रमोट ज़्यादा करा जा रहा है, लेकिन एंड ऑफ the day ये एक ट्रांस एपिथेलियल पीआरके category वाला Operation है जिसके already better alternative SmartSurf से बेटर सर्जरीज आज की डेट में ऑलरेडी अवेलेबल है। देखिए, जब हम किसी पेशेंट का चश्मा हटाते हैं तो हमारा पर्पस होता है उस पेशेंट को एक लेटेस्ट और एक बेस्ट टेक्नोलॉजी का एडवांटेज देना, minimum side effects and highest quality of vision. So अगर मैं सरफेस वाला Operation करना चाहता हूं तो मेरी प्रेफरेंस एपिकॉन्ट्यूरा है। अगर मैं फ्लैप वाला Operation करना चाहता हूं तो फ्लैप में पहले स्टैंडर्ड लेसिक आया था, फिर अपग्रेड हो गया कॉन्ट्यूरा आ गया, फिर अपग्रेड हो गया वेवलाइट प्लस इनोवाइज आ गया। ये सबसे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है 2025 की। तो अगर मैं फ्लैप वाला Operation कर रहा हूं तो मेरी प्रेफरेंस वेवलाइट है। अगर मैं फ्लैप लेस कर रहा हूं तो इसमें पहले एक स्माइल करके Operation आया था, फिर एक क्लियर करके आया, फिर एक स्माइल प्रो करके आ गया, और अब जो लेटेस्ट आ गया है वो सिल्क वाला है।
तो अगर मैं फ्लैपलेस टेक्निक में जाना चाहता हूँ तो मेरी प्रेफरेंस सिल्क है। तो आज की डेट में 2025 में जब अपने लेज़र से आप चश्मा हटाना चाहते हैं तो you should opt for a hospital जहाँ पे सारी टेक्निक्स अवेलेबल हो, जिससे आपका डॉक्टर आपकी रिपोर्ट्स के हिसाब से आपको बेस्ट प्रोसीजर सजेस्ट करे। और ऐसा नहीं है कि एक प्रोसीजर आ गया, सबका ऑपरेशन उसी से करना है। लेकिन आपको ये समझना है कि लेटेस्ट टेक्नोलॉजी कौन सी आई है कैटेगरी में। तो अगर आपको फ्लैपलेस वाला ऑपरेशन कराना है तो आज की डेट में प्रेफरेंस सिल्क होनी चाहिए। अगर आपको फ्लैप वाला ऑपरेशन कराना है तो आज की डेट में प्रेफरेंस डब्ल्यूपीआई होना चाहिए। और अगर आपको सरफेस वाला कराना है तो आज की डेट में प्रेफरेंस एपिकॉन्ट्यूरा होना चाहिए। टेक्नोलॉजी टाइम के साथ अपग्रेड होती है। पाँच साल बाद इन सारी टेक्नोलॉजीज का और अपग्रेड आ जाएगा, तो फिर हमें उस टेक्नोलॉजी पे शिफ्ट करना है। टाइम के साथ टेक्नोलॉजी अपग्रेड होती रहती है और हम अपग्रेड टेक्नोलॉजी पे शिफ्ट होते रहते हैं ताकि अपने पेशेंट्स को हम बेस्ट का एडवांटेज दे सकें। बस इतना सामने समझना है चश्मा हटाने के बारे में।